Hello friend, welcome to your channel DOER. और इस सेशन में हम लोग बात करेंगे कि जो आपकी यूपी PCS या आपके जो सिविल सर्विसेज के एग्जामिनेशन होते हैं, तो एज अ बिगनर आपको कौन सी बुक इसमें परचेस करनी चाहिए ताकि आपको धीरे धीरे स्लोली स्लोली आपको चीज़ें समझ में आए और बाद में आप वो एग्जामिनेशन क्रैक कर सकें। तो जैसे कि बहुत से बच्चे जो कि SSC में सेलेक्टेड हैं और उनके भी कमेंट आ रहे थे, और साथ में बहुत से बच्चे ऐसे भी हैं जो अभी केवल PCS वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, तो उनका बार-बार यही पूछना था कि एज अ बिगनर वो किन बुकों से या किस कोचिंग से स्टार्ट करें। तो बुक के लिए जैसे मैंने हमेशा बताया है कि जो आपके स्क्रीन में है कि इंडियन पॉलिटी के लिए आप M LAXMIKANTH, और इसके बाद जो आपकी ज्योग्राफी है उसमें आपको MAJID HUSSAIN जो है उनमें आपको अच्छी पकड़ बनाने को मिलेगी। साथ में अगर आप यूपी PCS वगैरह के एस्पिरेंट हैं तो स्पेक्ट्रम की मॉडर्न, अ, जो हिस्ट्री है उसकी बुक आती है, वो भी आप परचेस कर लीजिए। ये तीन बुकें आप सिंपली लेके चलेंगे एग्जामिनेशन में, तो क्या होगा कि आपका जो, अ, सोच है वो इससे ब-, अ, बढ़ती जाएगी फॉर एज अ आपका सिविल एस्पिरेंट। तो आपको धीरे-धीरे पता लगता जाएगा कि आपका जो सिलेबस है उसको हमें कैसे पढ़ना है, कैसे तैयारी करनी है, क्योंकि इस बुक के अंदर बहुत अच्छी तरीके से हर चीज़ समझाया गया है। और बहुत से एस्पिरेंट का यही कहना है कि अगर कोई इन बुक्स को अच्छे से पढ़ ले तो उसका 70 टू 75% सिलेबस कवर हो जाता है और उसको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपको यहाँ पे वन बाय वन जो इंडियन पॉलिटी है, फिर ज्योग्राफी ऑफ इंडिया है, इसका आपका एनालिसिस यहाँ पे रिव्यू करके दिखाऊंगा कि इस बुक में क्या अच्छाई है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग उठाते हैं कि इंडियन पॉलिटी जो है, जो कि LAXMIKANTH जी के द्वारा लिखी गई है, वो बहुत ही पॉपुलर है और आपके हर UPSC और कोई भी स्टेट PCS वगैरह का एग्जामिनेशन कोई एस्पिरेंट दे रहा होगा तो उसके रूम में आपको ये बुक जरूर मिलेगी। तो जो इसका लेटेस्ट एडिशन आया है वही दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये फिफ्थ एडिशन है और यहाँ पे आपका मैग्रा हिल जो कि बहुत अच्छा पब्लिशर है, वो केवल जो अच्छी बुक्स हैं केवल उनका ही ये लोग प्रिंट करते हैं। जैसे कि आपका पेंगुइन्स का आपने नाम सुना होगा, इसी तरह ये है। तो Indian polity by LAXMIKANTH for civil service examination. और मैं ये बता देना चाहता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि ये केवल IAS एस्पिरेंट जो कि UPSC जिन्हें कहा जाता है केवल उसके लिए, अगर आप यूपी या किसी अन्य एग्जाम, अ, स्टेट PCS की भी तैयारी कर रहे हैं तो इसमें ये उतनी ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो आइए हम लोग देख लेते हैं इसके अंदर का कंटेंट क्या है। और मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि इसकी जो कॉस्ट है वो आपको 420 के अराउंड आपको मिलेगी।
मिनिमम 400 और मैक्सिमम 440 मीन्स जितना कंसेशन आपका जो शॉप ओनर है वो आपको देगा, वो आप पे डिपेंड करता है, आपके बार्गेनिंग पे डिपेंड करता है। एक मार्जिन होता है हर जगह, तो उस अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ। जैसा कि आपको दिल्ली में अगर करोल बाग वगैरह एरिया या मुखर्जी नगर एरिया वगैरह में आप इसे परचेज करोगे तो आपको सिंपली 400 अराउंड तक भी ये बुक आसानी से मिल जाएगी। आइए मैं इसको कंटेंट दिखा देता हूँ कि इसके अंदर क्या खासियत है इस बुक की। जहाँ पे इन्हें यहाँ पे इन्होंने जितने भी आपके पॉलिटी में जनरल स्टडीज़ में मेंस के में जितने भी क्वेश्चन वगैरह आए हैं, यहाँ पे इन्होंने सब कुछ करके दे रखा है। तो ये आपको मदद करेगा ये समझने के लिए कि किस ईयर में कितने क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। फिर प्रीलिम्स में भी इन्होंने यहाँ पे दे रखा है। इसके बाद इन्होंने जो सिलेबस होता है आपका सिविल सर्विस एग्जामिनेशन का, वो यहाँ पे दे रखा है ताकि आपको पैटर्न समझ में आए कि कितने मार्क्स का होता है, कौन से पेपर क्वालिफाइंग है सिंपली और कौन से पेपर जिनके मार्क्स लास्ट में ऐड होते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि एज अ बिगनर आपको बहुत काम आने वाली हैं। फिर यहाँ पे आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं, जैसे अगर आप UPSC के एस्पिरेंट बनना चाहते हैं, UPSC आपका ड्रीम है, तो उसके लिए आपको वन ऑप्शनल चूज़ करना होगा। और अगर आप जैसे PCS वगैरह का एग्जामिनेशन देते हैं तो जैसे यूपी PCS है तो वहाँ पे आपको टू ऑप्शनल चूज़ करना होगा। फिर यहाँ पे ने लिस्ट ऑफ टेबल्स दे रखी है कि अंदर क्या क्या है। मैं आपको मेन इसमें कंटेंट वगैरह दिखा देता हूँ जो इनके कंटेंट्स वगैरह हैं। और मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि जो इंडियन पॉलिटी का फुल सिलेबस है आपका, ये मीन्स सिंपली आपके केवल प्रीलिम्स के लिए नहीं है, ये मेंस के लिए भी आपका पूरा सिलेबस कवर करके जाएगी। और जैसा कि एक वास्ट सब्जेक्ट है पूरा सिलेबस जो कि PCS का होता है और आपका UPSC का होता है, तो ये फुल तो कोई भी कोई भी बुक नहीं कवर कर सकती है, लेकिन मैक्सिमम सारी चीज़ें इससे ही मिलेंगी आपको। तो अगर जो बच्चे इसको पढ़ लेते हैं उनका कंसेप्ट भी क्लियर हो जाता है, साथ में उनको ये भी पता हो जाता है कि हमें मेंस में कैसे रिप्रेजेंटेशन वहाँ पे करना है, क्योंकि इस बुक में आपके सारे मैप्स वगैरह भी दे रखे हैं, स्टेप बाय स्टेप इन्होंने मैप्स भी दिए हैं जो कि आपको समझ में आता रहेगा। हर चीज़ का इन्होंने यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन दे रखा है। और लास्ट में मैं आपको दिखाना चाहूँगा, फर्स्ट ऑफ एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा कि इनकी जैसे यहाँ पे लैंग्वेज है बहुत ही सरल है और कोई भी बच्चा इसको समझ सकता है। इन्होंने टफ नहीं बनाया है कि आपको इवन डिक्शनरी निकालनी पड़ जाए और आपको पैराग्राफ ना समझ में आए। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में सारा कुछ यहाँ पे दिया गया है। एंटी डिफेक्शन लॉ जैसे यहाँ पे दिया गया है और पॉइंट वाइज भी दिया गया है ताकि आपको कहीं जाने की ज़रूरत ना पड़े।
मैं जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे कि ये जो पेपर है, जैसे 2013 का टेस्ट पेपर है जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं इसमें पॉलिटी में, फिर आपका 2014 का है तो इस तरह इन्होंने सारे जो पेपर में आए हुए क्वेश्चन है वो भी इन्होंने लास्ट में दे दिए हैं ताकि आपका कंसेप्ट और अच्छी तरह से क्लियर हो सके। इनके और भी काफ़ी बुक्स हैं जो आती हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर बुक है वो आपकी यही है। फिर अगर आप इनके ऑब्जेक्टिव वगैरह भी लेना चाहें तो वो सब भी अवेलेबल है, लेकिन मैं यही कहूँगा कि एज अ बिगनर आप इंडियन पॉलिटी सब्जेक्ट उठा रहे हैं, जो आप सब्जेक्ट उठा रहे हैं तो मैं यही कहूँगा कि M LAXMIKANTH बेस्ट बुक है और आप किसी और बुक की तरफ मत जाइए, क्योंकि ये आपको पूरी तरह से सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड करेगी, क्योंकि इनकी लैंग्वेज भी इजी है, साथ में इनका जो रिप्रेजेंटेशन अंदर दिया हुआ है वो सब बहुत अच्छा दिया हुआ है, तो आपको ये बुक ज़रूर पसंद आएगी। और ये सिंपली बहुत ही चीप प्राइस भी है, इतने मीन्स इस वॉल्यूम के बुक के लिए फोर हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा नहीं है, क्योंकि इनका पब्लिकेशन प्राइजेस भी जो पब्लिशर्स होते हैं ये सब भी इनको चार्जेस करते हैं, इसके बावजूद इसकी जो प्राइस रखी गई है वो एक नॉमिनल प्राइस है, तो आप बिल्कुल इसको परचेज़ कर सकते हैं। फिर ये, ये सेकंड बुक जो है वो ज्योग्राफी ऑफ इंडिया के लिए, जो ज्योग्राफी के कंसेप्ट क्लियर करने के लिए यहाँ पे है, वो MAJID HUSSAIN की बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। इसको आप मार्केट से परचेज कर सकते हैं और ये भी उसी तरह है जैसे LAXMIKANTH में सिंपल लैंग्वेज में दिया हुआ है। तो अगर आप एज अ बिगनर हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी बुक है। और आप और इसमें जैसे कि मैंने बताया कि इनका जो बुक का स्टैंडर्ड है, मीन्स कि जो इन्होंने पैराग्राफ वगैरह यहाँ पे बना रखा है वो बहुत अच्छा है। ये नहीं कि सारी चीज़ें कंजस्टेड वाइज में कर दी हैं। तो जब आप इस बुक को पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा इसको पढ़ने में, और सारी चीज़ें आपको जो कंसेप्ट है वो क्लियर होता जाएगा। जैसा इन्होंने कि माइन्यूट माइन्यूट डिटेल्स जो कि एग्जामिनेशन में पूछी जाती है तो वो ये सारी कवर करते हुए चले हैं। इस बुक को मैंने खुद देखा है, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि इनका कोई भी टॉपिक ये लोग उठाते हैं ये दोनों राइटर, तो इनका बहुत अच्छी तरीके से उसको वहाँ पे बताते हैं, समझाते हैं कि इसका क्यों हुआ। जैसे कोई कॉन्स्टिट्यूशन आया तो उसके पीछे उसका क्या महत्व था, या अगर ज्योग्राफी में जैसे किसी चीज़ का कोई नाम पड़ा तो क्यों वहाँ पे उस चीज़ का नाम पड़ा, तो बहुत ही सिंपल वे में समझाया गया है ताकि वो बहुत दिनों तक मीन्स आपको वो चीज़ रिटेन रहे, बार बार उसको पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और इनकी बाइंडिंग वगैरह भी अगर आप देखना चाहो तो आप देख सकते हो, बहुत अच्छी है। फिर साथ में मैं आपको लास्ट में दिखा देता हूँ कि इन्होंने यहाँ पे कंपाइलेशन कर रखा है, इन्होंने भी जितना भी आ, पेपर वगैरह है।
यहाँ पे भी इन्होंने geography syllabus for main examination means यहाँ पे जो भी इनका सिलेबस है वो पूरी तरह से बता दिया है, ताकि जब आप तैयारी करेंगे तो सिलेबस जो आपको कवर करना होगा वो सारी चीज़ें इसमें है कि नहीं है। क्योंकि एग्जामिनेशन ऐसा है कि जिसमें आप क्विक चीज़ों को लर्न करके नहीं यहाँ पे सोच सकते हैं कि SSC वगैरह या बैंकिंग की तरह है जिसमें आप चीज़ों को तैयार करते हैं, एग्जामिनेशन देते हैं और आप क्लियर हो जाते हैं। ये एक लंबा प्रोसेस है जिसमें आपको day by day slowly and slowly आपको अपनी जो पावर है पढ़ाई की और समझने की वो यहाँ पे इंक्रीज़ करनी पड़ेगी। तो ये आपके थे कंटेंट्स। फिर आपका जो अपेंडिक्स है इसमें दे रखा है पीछे अपेंडिसेस। फिर आपके यहाँ पे देखिए पीछे जैसे कि मैंने कहा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दे रखे हैं और ये जो क्वेश्चन है वो आपके आए हुए हैं, जितने भी आपके ज्योग्राफी में आए हुए हैं। तो यहाँ पे इन्होंने लास्ट में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के रूप में इन्होंने दे रखा है। तो मैं ये कहूँगा दोस्तों इसकी प्राइस भी एज अ वॉल्यूम बहुत चीप है, नॉमिनल है और आप आसानी से ये बुक किसी भी पब्लिकेशन, किसी भी मीन्स स्टोर से आप परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये अगर आपने कोई और बुक का एनालिसिस अगर आप चाहते हो तो हमें कमेंट करिए, हम उसका भी एनालिसिस करके आपको लाएंगे। और नेक्स्ट वीडियो में हम आपके लिए कोशिश करेंगे कि जो मॉडर्न इंडिया के स्पेक्ट्रम है उसका भी एनालिसिस करके आपको बताएं और साथ में ये भी बताएं कि कितने मार्क्स आपको लाने होते हैं। जैसे अगर आप यूपी PCS वगैरह दे, दे रहे हैं तो उसमें आपको पता है कि 50% कैंडिडेट्स ही अपीयर हुए थे। तो जो आपका आ, अगर आपके अंदर फियर है कि ये बहुत बड़ा एग्जामिनेशन आप क्वालिफाई नहीं कर सकते हो, तो मैं यही कहूँगा कि पहली चीज़ तो ये कि 50% कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे, फिर आपका प्री में 47,000 कैंडिडेट्स इसमें पास हुए, दो लाख ढाई लाख करीबन बच्चों में। तो अगर आप SSC वगैरह के एस्पिरेंट हो तो आप इसको ट्राई दे सकते हो, क्योंकि वहाँ की भीड़ बहुत ज़्यादा है। और बहुत से आप जब पढ़ोगे कि जो बच्चे सक्सेस हुए तो बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो SSC वगैरह बैंकिंग वगैरह नहीं क्वालिफाई किए, लेकिन UPSC या आपका जो PCS वगैरह है फिर उन्होंने लास्ट में क्वालिफाई कर दिया। तो कुछ ऐसा नहीं है कि कोई एग्जामिनेशन बड़ा या छोटा है, वो डिपेंड करता है कि आपकी रुचि किस ओर है। तो दोस्तों ठीक है, और ये वीडियो हमारा शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, और आप हमसे ऐसे ही जुड़े रहिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ज़रूर आप दबाइएगा ताकि आपको जो नेक्स्ट वीडियो आए वो ज़रूर आपको मिलती रहे। Thank you, take care, bye bye.